नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Vivo T3 के अंदर एक 5G का टेस्ट, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पे 5G का इशू आ रहा है, 5G support नहीं हो रहा है। स्पेसिफिकली जियो का 5G यहाँ पे सपोर्ट नहीं हो रहा है, ऐसा ज़्यादातर कमेंट आ रहा था। तो चलिए वेरीफाई करते हैं यहाँ पे सच में क्या 5G का प्रॉब्लम हो रहा है या नहीं। मेरे पास यहाँ पे airtel का सिम भी है, तो airtel के सिम को भी हम लोग लगा के चेक करेंगे कि airtel का 5G support कर रहा है कि नहीं। तो दोनों सिम airtel और जियो लगा के हम लोग चेकआउट करेंगे कि यहाँ पे 5G support मिल रहा है या नहीं। और यहाँ पे मेरे पास जो जियो सिम है वो देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी 5G activated है, तो यहाँ पे मैं 5G already use कर रहा हूँ। एक चीज़ ध्यान में रखिए, जो अनलिमिटेड 5G वाला ऑफर है वो मिनिमम टू थर्टी नाइन रुपीज़ का जियो का रिचार्ज कराना पड़ता है। उसके ऊपर का आप लोग कोई भी रिचार्ज कराएंगे तो उस केस में आप लोगों को फ्री 5G मिल जाएगा अनलिमिटेड। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे 5G चल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे वाईफाई को करते हैं डीएक्टिवेट और यहाँ पे सिम हम लोग लगाते हैं। यहाँ पे जियो का सिम भी निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं airtel और जियो का दोनों का सिम है और अलग से मैंने इनको अपग्रेड नहीं करवाया है, मेरा जो पुराना सिम है उसी में ही 5G चलता है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे इस डिवाइस के अंदर 5G properly work करता है कि नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे सिम वन सिम टू आ गया है। मुझे यहाँ पे डेटा के लिए पूछ रहा है, चलिए ओके कर देते हैं। और यहाँ पे सिम वन में चेकआउट कर लेते हैं कौन सा सिम है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिम वन में मेरा जो नेटवर्क है वो यहाँ पे airtel का है। SIM card and mobile network दिया गया है। यहाँ पे सिम वन में मेरा airtel है और सिम टू में मेरा जियो का सिम है। तो सिम वन में जो airtel है वो ऑलरेडी 5G supported है, 5G यहाँ पे वर्क कर रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 5G लिखा हुआ भी आ रहा है। अब चलिए यहाँ पे सिम को हम लोग चेंज करते हैं और सिम टू में डालते हैं। तो यहाँ पे सिम टू को एनेबल करते हैं जिसमें मेरा जियो का सिम है और चलिए देखते हैं यहाँ पे 5G support हो रहा है कि नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जियो का सिम लगा दिया है और देख सकते हैं यहाँ पे 4G plus लिखा हुआ आ रहा है, 5G नहीं आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे 5G का प्रॉपरली सपोर्ट नहीं हो रहा है। चलिए माई जियो ऐप को खोलते हैं और वहाँ पे क्या दिखाता है देख लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे माई जियो मैंने ओपन कर दिया है। चलिए सिम नेटवर्क को चेंज करते हैं। मैंने airtel का लगाया था क्योंकि स्पीड ज़्यादा नहीं आ रहा था, अब मैंने जियो का लगा दिया है। और एक चीज़ यहाँ पे देखिए, मैंने जियो का सिम यहाँ पे लगा दिया है और नेटवर्क भी मैंने एनेबल कर दिया है, फिर भी मोबाइल डेटा अभी तक एनेबल नहीं हो रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे जियो ट्रू 5G scroll होता हुआ आप लोगों को दिखेगा। देख सकते हैं ऊपर में भी जियो ट्रू 5G यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। और अभी देख सकते हैं यहाँ पे 5G आ गया है।
अभी मैंने जस्ट नेटवर्क को स्विच किया, airtel से मैंने यहाँ पे जियो के अंदर में नेटवर्क स्विच किया और उसी से ही यहाँ पे मेरा 5G जो है आ गया, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। अभी आप लोग देखेंगे तो नेटवर्क भी जियो का 5G सिलेक्टेड है, कोई दूसरा नेटवर्क यहाँ पे सिलेक्टेड नहीं है। देख सकते हैं जियो ट्रू 5G लिखा हुआ आ रहा है और ऊपर में 5G का सिंबल भी आप लोग देख सकते हैं। और airtel के अंदर देखेंगे तो airtel का मैंने स्विच कर दिया है, airtel के अंदर यहाँ पे 5G वगैरह कुछ लिखा नहीं है। और ऊपर में देखेंगे तो देख सकते हैं airtel 5G चल रहा है। और मैंने यहाँ पे जियो का माई जियो ऐप भी इंस्टॉल कर लिया है। चलिए इसमें भी आप लोगों को चेक करके दिखा देते हैं यहाँ पे 5G चल रहा है कि नहीं प्रॉपरली। देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर में 5G लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे जियो का सिम सिलेक्टेड है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। लेकिन जियो के ऐप के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे जियो वेलकम ऑफर तो दिखा रहा है, लेकिन हैंडसेट कंपैटिबिलिटी जो है वो यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। यहाँ पे हैंडसेट 5G not compatible ऐसा करके दिखा रहा है। चलिए स्पीड टेस्ट करके देखते हैं यहाँ पे एक्चुअल में 5G स्पीड हमें मिल रहा है कि नहीं। तो देख सकते हैं इनिशियली स्पीड ज़्यादा था, उसके बाद कम हुआ, फिर से ज़्यादा हुआ और यहाँ पे ऐसा सिनेरियो दिखा रहा है। देख सकते हैं नेटवर्क जो है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है और स्पीड कुछ इस तरह का दिखा रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। सेम चीज़ हम लोग airtel के अंदर करेंगे, यहाँ पे नेटवर्क स्विच करते हैं, airtel में करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे airtel के केस में भी स्पीड जो है पहले ज़्यादा था, उसके बाद कम हो गया है, उसके बाद थोड़ा कम होके थोड़ा ज़्यादा होके ऐसा चल रहा है। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं इस डिवाइस के अंदर 5G का थोड़ा सा इशू तो अभी आ रहा है। और देख सकते हैं airtel के अंदर अपलोड स्पीड अभी भी नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब मुझे लग रहा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और देख सकते हैं एरर हो गया है, दोबारा ट्राई करेंगे हम लोग। तो देख सकते हैं यहाँ पे airtel में भी नेटवर्क बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है और स्पेसिफिकली इस फ़ोन के अंदर ही प्रॉब्लम हो रहा है। तो देख सकते हैं बहुत ही एवरेज स्पीड आया है, एकदम 4G जैसा स्पीड यहाँ पे 5G के अंदर दिखा रहा है, हालांकि ऊपर में 5G शो हो रहा है। चलिए यहाँ पे एक सिस्टम अपडेट, सॉफ्टवेयर अपडेट जो है अपडेट आया था, इस अपडेट को हम लोग कर लेते हैं। यहाँ पे फ़ोन को बूट करने के बाद एक अपडेट आया था, मैंने अभी तक अपडेट नहीं किया था। चलिए इसको अपडेट करते हैं और देखते हैं इससे हमें कोई फ़ायदा होता है कि नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं कैमरे के रिलेटेड अपडेट है, कॉन्टैक्ट्स में अपडेट है, डार्क मोड, ऐप्स, ब्लूटूथ, इन सब चीज़ों के अंदर अपडेट है। यहाँ पे 5G या फिर नेटवर्क का कोई भी प्रॉब्लम नहीं लिखा गया है। फिर भी चलिए इसको डाउनलोड करके हम लोग देखते हैं यहाँ पे हमें जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता हुआ दिखता है कि नहीं।
तो जो अपडेट था वो कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए फ़ोन को बूट करके देखते हैं कि यहाँ पे जो 5G का प्रॉब्लम था वो यहाँ पे ठीक हुआ कि नहीं। अपडेट सक्सेसफुल देख सकते हैं और अपडेट का जो वर्जन है देख सकते हैं 14.0.8.3 W30 है। और देख सकते हैं अभी भी यहाँ पे 5G network आ रहा है, जियो का ही 5G network है। देख सकते हैं जियो का ही 5G network है। स्पीड टेस्ट चेक कर लेते हैं एक बार फर्स्ट में। और अभी देख सकते हैं आप लोग स्पीड काफ़ी ज़्यादा आ रहा है और कांस्टेंट स्पीड यहाँ पे मिल रहा है। पहले देख सकते हैं आप लोग 200 के ऊपर स्पीड गया था लेकिन तुरंत नीचे आ गया था, लेकिन अभी देख सकते हैं स्पीड जो है प्रॉपर स्पीड आ रहा है। और कंफर्म कर दूं यहाँ पे जियो का ही सिम चल रहा है, जैसे कि देख सकते हैं mobile data Jio true 5G है, कोई भी कट नहीं है, कुछ भी नहीं है। देख सकते हैं जो रिजल्ट है आपके सामने है। चलिए अभी हम लोग airtel का चेक करते हैं। मोबाइल डेटा को चेंज करते हैं, यहाँ पे airtel में स्विच करते हैं। airtel में भी देख सकते हैं 5G आ गया और स्पीड टेस्ट यहाँ पे कर लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे भी स्पीड काफ़ी अच्छा है लेकिन जियो से थोड़ा कम है, लेकिन कांस्टेंट स्पीड यहाँ पे मिल रहा है अभी भी। जो इससे पहले अपडेट करने से पहले हम लोगों ने देखा था कि इस तरह का सिनेरियो नहीं था, स्पीड फटाक से उठ रहा था फिर नीचे एकदम से जा रहा था, लेकिन अभी देख सकते हैं ऐसा नहीं है, कांस्टेंट स्पीड आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब हम लोग चेक करते हैं माई जियो का ऐप, क्योंकि माई जियो के ऐप के अंदर में ही तभी 5G device नहीं करके दिखा रहा था, तो उसमें भी हम लोग चेक कर लेते हैं। लेकिन देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी हैंडसेट 5G compatible करके नहीं आ रहा है। पता नहीं ये अभी भी प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, मुझे लग रहा है कि ये जियो का कुछ प्रॉब्लम है। लेकिन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में हैंडसेट 5G compatible नहीं है, लेकिन ऊपर में मैं नेटवर्क चेंज करके आप लोगों को दिखा दूंगा। यहाँ पे जियो का देख सकते हैं मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ और जियो का सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जियो 4G अभी है, लेकिन ये जियो ट्रू 5G में चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं जियो ट्रू 5G में चेंज हो गया है और जियो ट्रू 5G का स्पीड भी आ रहा है। तो फाइनली देख सकते हैं यहाँ पे जो हैंडसेट है 5G compatible नहीं बता रहा है, लेकिन मेरे केस में यहाँ पे 5G जो है ऊपर में जियो का आ रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जियो का 5G है, जियो ट्रू 5G करके लिखा हुआ भी आ रहा है।
तो आप लोगों के केस में अगर ये जियो ट्रू 5G नहीं आ रहा है तो एक काम आप लोग और कर सकते हैं, सेटिंग्स के अंदर आप लोग जा सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे आप लोगों को 5G प्रेफर्ड नेटवर्क ये ऑलवेज सिलेक्टेड रहेगा, लेकिन 5G network mode इसको आप लोग NSA और SA करके चेकआउट कर सकते हैं। इन दोनों में से एक करेंगे तो हो सकता है कि आप लोगों का 5G network आ जाए वहाँ। मेरे केस में यहाँ पे एक बार हुआ था 4G पे चला गया था, तो मैंने यहाँ पे NSA select किया था, उसके बाद यहाँ पे 5G पे आ गया, फिर मैंने ऑटो सेलेक्ट कर दिया तो यहाँ पे कंटिन्यू 5G चल रहा है। और जो स्पीड है, स्पीड भी मैंने आप लोगों को दिखाया था पहले, और अभी भी दोबारा से ट्राई करके आप लोगों को स्पीड दिखा देते हैं स्पीड कैसा आ रहा है। देख सकते हैं स्पीड आप लोग काफ़ी अच्छा स्पीड अभी भी मिल रहा है। जो 5G speed है वो 5G speed आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। नीचे देख सकते हैं रिलायंस जियो है, और ऊपर में भी चेकआउट करेंगे तो यहाँ पे जियो ट्रू 5G आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और ये जो प्रॉब्लम हो रहा है हैंडसेट 5G not compatible, ये चीज़ के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं। फिलहाल तो मेरे यहाँ 5G चल रहा है, लेकिन मैंने जब ये आईफोन लिया था, इवन इस आईफोन के अंदर में भी फर्स्ट में यहाँ पे जो है 5G नहीं चल रहा था। मैं शॉक हो गया था क्योंकि दूसरे फ़ोन में मेरा जियो के सिम के अंदर 5G चल रहा था, लेकिन आईफोन के अंदर 5G नहीं चल रहा था। मैं सोच रहा था कि हो सकता है कि सिम के अंदर कोई गड़बड़ है, सिम चेंज करवाना पड़ेगा, लेकिन कुछ दिन बाद आईफोन के अंदर एक अपडेट आया और अपडेट के बाद यहाँ पे 5G properly मेरा वर्क करने लगा यहाँ पे आईफोन के अंदर में भी। तो यहाँ पे भी सेम केस ही है, आप लोगों का जो अपडेट है, अपडेट फ्यूचर अपडेट में आप लोगों का ये जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट हो जाएगा। 5G का जो इशू है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा आप लोगों को वेट करना है बस, और आप लोगों को ये 5G का जो प्रॉपर सपोर्ट है वो भी देखने को मिल जाएगा। क्योंकि ये 5G भी नया नया रोल आउट हो रहा है तो सभी डिवाइसेस के साथ, कुछ कुछ डिवाइसेस के साथ ये इशू आ जाता है। मैंने एक दो डिवाइसेस इससे पहले भी टेस्ट किया था, रेडमी के एक डिवाइस में भी यहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था, लेकिन बाद में अपडेट के साथ वो प्रॉब्लम फिक्स हो गया था। तो इस फोन में भी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, फोन एकदम 5G कंपैटिबल है, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ जियो में प्रॉब्लम आ रहा है, airtel के अंदर मैंने आप लोगों को दिखाया airtel का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। airtel में जब भी स्विच करूंगा तो airtel में मेरा यहाँ पे तुरंत 5G कैच कर रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है इस इंफॉर्मेटिव वीडियो से मैं आप लोगों को हेल्प कर पाया हूँ, और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले, साथ ही में शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।